हेलो एबरीबन वेलकम तो मोडलेशन इस्टिट्यूट और जिशा कि आपने थंबनेल में देखा कि में सेक्शन बी के पेपर को कहीं से केलियर करना है तो इस वीडियो इस वीडियो इस वीडियो में में बांकी कॉमन ब्रांच की बात कर रहा हूं क्योंकि कॉमन ब्रांच है मेकेनिकल सीविल नोट कॉमन ब्रांच मिल कॉमन टॉपिक पर बात करा हूं कि पेपर को कैसे किलियर करना है और हाव मोडुलेशन हेल्प यूटू किलियर दा पेपर ओके तो सबसे इंपोर्टेंट है कि जो भी पेपर्स आपका सेक्शन बी में है जैसे कि जैसा कि आप जानते हो कि कंपल्सरी और ऑप्शनल का पेपर क्योंकि बहुत सारे इस बार सेक्शन बी में गए है तो कंपल्सरी में सीख सब्जेक्ट्स है और प्लस में जो थिरी सब्जेक्ट्स है अब यह कंपल्सरी में भी एक सब्जेक्ट्स है जो सब के लिए इस पेपर को केसे करना है कैसे इस पेपर को आप एजली कर सकते हो कम टाइम में अब देखते हो और दो महिने का टाइम है जैसा कि इस बार भी मिला है तो आपको पेपर को किलियर करने के लिए आपको जो पेपर किलियर करना है उसके लिए आपको एम आई का पेपर किलियर करने के आपको प्रोपर स्टैटी करने के जरूरत है उसके बिना कोई चांस नहीं है आप अगर यह सोचत tiet है अगुकि अब्डेक्ति कोस्ट hall से कुछ भी तुक्का मार के आ जाए ठीक है ना conventional paper है और conventional paper वो भी आपका paper आपको पता है कि जो चेक हो रहा है वो IT और NIT के professors कर रहे हैं already marking जो है काफी tough है तो आपको paper आपको अच्छे से करना ही परएगा तभी जाके paper clear होगा ऐसी नहीं market में rumor है और इसलिए AMI के स्टुडेंट्स तो एक अलग अप्रोच से देखा जाता है, कि अगर कोई स्टुडेंट्स AMI से बीटे कर रखा है, तो obviously वो स्टुडेंट मेहनती है, और अच्छे से परके गया हुआ है, ठीक है न, तो ये कहां से आया, ऐसा कोई रिमर नहीं है, इसलिए है कि वास्तम में AMI में स्टुडेंट्स को बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है, आप देखो कि AMI में जो कोशन्स पूछा जाता है, जो Engineering Services का कुशन्स है, जो Engineering Services बोला जाता है, जिसको उस लेवल का कोशन्स होता है, डाडेक्ट आपका Engineering Services का कर्मेंसनिल कोशन्स आपको यह किसे सीघ्स में तो आपको बहुत नहीं आसकता ठीक है लब कुंकि बहुत इस्टर से हैं कि एOW नहीं आ बहुत यहариए जेकर के लिए लिए डलते हैं और आपक्ष्ण में 20 नमर के questions में 4 नमर दिया गया है, 5 नमर दिया गया है, तो एक तो इसमें एक चीज है कि आप questions में जो फालतो एंसर कुछ लिखना नहीं है, AMI का जो paper आप देखोगे, तो उसमें clearly बोलता है कि आप कुछ भी book का language भी नहीं लिखना है, फालतो कुछ भी नहीं लिखना है, जो और अपने language में होना चाहिए, और वो तब लिख पाओगे, जब आप चीजों को अच्छे से समझ पाओगे, जब तक आप अच्छे से नहीं समझ पाओगे, तब तक आप उस चीज के बारे में अच्छे से नहीं लिख पाओगे, और होँआ पर automatically है कि marking आपका कम होगा, तो कोई भी सब्जेक्स अगर नया नहीं है, तो इसका एक benefit आपको ये मिलेगा, कि background आपका है उस सब्जेक्स में, तो उसमें अगर high level करना है, तो हमें कोई दिकत नहीं है, ठीके न, उसमें अगर high level करना है, तो अगर कोई मुझे guide मिले, या कोई proper guide मिले, तो हम easily उस level को cross कर सक रखते हैं, और चाहे आप mechanicals के subjects को लेक लो, तो mechanicals के में ऐसा तो है, कि सारे subjects से introductions है, सारे subjects आपने डिप्लोमा में पर रखा है, चाहे आप civil को हो, civil वाले भी, same ही conditions से electrical हो, electronics हो, तो इस तरह से आप paper को, इसलिए sections A निकालना ज्यादा tough हो जाता है, compared to sections B, लेकिन sections B ऐसा नही हो, already आपके पास time कम है, questions का level, engineering service का level है, तो उस level तक आपको भी पले approach करना पड़ेगा, तब जाके आप paper को solve कर पाओगे, ओके, तो ऐसा ऐसा conditions होता है, बहुत सारे से students है, जुसे में मेरे पास से questions हैं, कि DRDO में हैं, डिप्लोमा करके, और उस conditions में जाके भी, या Delhi में बहु तो उस approach से पढ़ना पड़ेगा, और तब जाके paper clear होगा, ओके, तो उस approach को कैसे clear करना है, तो आप यहाँ पे, जो भी subjects है, उसका पहले जाके आप देखोगे, questions and analysis करोगे, कि previous year questions किस level से पुझाता है, पहले तो आप इक पर syllabus अच्छे से देखो, अभी तक आपने जो लभी students, बहुत सरा, इसे students भी syllabus है, इसे नहीं देखते है कि syllabus क्या है, कई बार आता है कि दो lin में लिखा हुआ है, और दो lin में लिखा हुआ और इतना ज्यादा syllabus है, एक सगंठे का course है, और उसमें आप को और इस तरह से है, कई बार कोई चीज़े डिस्क्रिप्शन में syllabus है, कई ब पास maximum 2 महीने का ताइम है और 2 महीने में अगर आप 4 subject 3 subject प्लान कियो उठानने पढ़ने का तो सबसे पहले देखेंगे कि उस subject को पढ़ने में कितना time लेगा इसका course content कितना है कितना duration समें लग सकता है इसको के लियर करने में तुब हम बलान करेंगे कि हमें 2 का के लियर करना कैसा नहीं कि हम चार्ट डहान ले और क्लियर हमारा दो भीकी तो एक strategy बनाना है, एक plan बनाना है, कि हमको कैसे clear करना है, ये दो महीना हम कैसे utilize करेंगे, कि हम दो महीना में कितना time हमारे पास है, दो घंटे है, तीन घंटे, क्योंकि already आप लोग working हो, सारे students working होंगे maximum, तो 99 पर एक आज परसंट ही होंगे, जो working नहीं होंगे, अगर आप सारे लोग working हो, तो आपके पास limited time है, और उस limited time में इस course को भी syllabus को भी complete करना है, तो सबसे important है कि आपके पास, ठीक है, वो proper पता होना चाहिए, कि हमें परना क्या है, एक material होना चाहिए, dedicated material होना चाहिए, कि उस syllabus को cover करता हो, कि आपको इधर उधर से syllabus इकठा करने की कर सकते हैं, इसा नहीं कि नहीं कर सकते हैं, और बहुत सारे content आपको Google पर मिल जाएंगे, और इसा कोई भी चीज इसा नहीं है, जो Google पर नहीं मिलेगा, लेकिन यह है कि आपके पास time होना चाहिए, कठा करने का dedicated content बनाने के लिए, तो यह चीज है, तो आप देखो कि आपको पेपर को कैसे clear करना है, इन विटपीन आप चाहें, तो जैसा कि आप जानते हो कि Modulation Institute भी इसमें course प्रोवाइड कराता है, ओके, अल्रेडी हमने बहुत सारे teams को hire करके, और वो course को मैंने content ready करवाया है, dedicated to AMI, तो आप वहां से भी जाके course देख सकते हैं, अगर आपको लगता 2014 से मैं AMI में परहा रहा हूँ, और पहले मैंने offline परहाया, फिर 2017 के last में मैं इसे online लिखाया, तो मिने पास दोनों experience है, online और offline का, तो मुझे पता है कि paper कैसे clear होता है, और इसलिए में आज Modulation का सबसे ज़्यादा result है, और चाहे हो आधर online में देखोगे, sections A में देखोगे, sections B में देखोगे, maximum students AMI में Modulations को follow करते हैं, और वहां से अपने result paper को clear करते हैं, कुछ चीज़े हैं, जो हमारे साथ भी problem है, कि बहुत सारे subjects हमारे पास नहीं available हो पाते हैं, AMI के दिक्कत यह है कि AMI का subject थोड़ा सा tough है, जिसके कारण teacher भी easily नहीं परहा पाते हैं, या easily available नहीं हो पाते हैं, क्योंकि कुछ subject से जैसे आपको mechanical, civil, electrical की teachers में जाते हैं, लेकिन computer science, यह सब teachers generally college में होते हैं, क्योंकि इस level पर कोई भी job, इस तरह से government job होता नहीं, तो market में teacher का थोड़ा सा problem हो जाता है, लेकिन फिर भी हमारा कोशिच से कि जैसे ही admissions चालो होता है, हम इसको भी ले के भी लगबग, चुकि मेरे recording जो अगर students select करते हैं, तो एक तो easy भी है, और मैंने उसे available भी कराया है, same, civil की अगर बात करोगे, तो civil के भी सारे subjects available है, electrical की बात करोगे, तो electrical के compulsory के सारे subjects available है, optional के कुछ subjects available है, कुछ subjects प्रोडक्शन के भी available है, तो आप जो भी branch के students है, तो एक है, आप कौन सा exam देने का प्लान कर रहे हो, बहुत सारे combinations बताये गए हैं, already आप YouTube पे सर्च करोगे, okay, कि best option, best subject for, best combination of mechanical engineering, best for subject of, क्योंकि कई बार क्या होता है, अगर आप mechanical के student हो, या आप किसी भी branch के student हो, तो हर एक subject करना एक दूसरे से link होता है, हर एक subject करना है, कुछ-कु किस से होता है, IC, power plant, यह सब thermal से related subject है, तो हम जब compulsory देंगे, तो optional भी उसी से देंगे, design of machine element और मैं कहने, इक सब solid दोनों related subject है, electrical machine और design of electrical system related subject है, ठीक है, तो यह सारे combinations है, जो हमें पता होना चाहिए, electronics में, आप design of electronic division circuit और electronic circuit, दोनों subject related subject है, तो हम उसी तरह से चूज करेंग है, और उसका concept, दूसरे subject में भी use हो जाए, ओके, तो इस तरह से हमारे चैनल पे आपको search करोगे, तो बहुत सारा वीडियो मिलेगा, बाकि अगर कभी भी आपको कोई doubt होता है, subject selections में, तो आप एक बार call करके, पता भी कर सकता हो, कि सरकों सा subject के combination select करें, जो one attempt में clear हो जाए Okay, descriptions में number है, आप होहां से number लिखे call कर सकते हैं, बाकि आपका जी सारे courses, modulation institute के app पे available है, आप जाके और उसे app को download कीजिए, ऐधर आपके पास apple, iphone हो, या android phone हो, दोनों के लिए अलग-अलग app है, descriptions में दोनों का link है, फिर भी अगर आपको कोई doubt होता है, तो number पे call करके आप प students contact करते हैं, आप भी contact कर सकते हैं, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा, आपको EMS related हर एक अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जा रहे हैं, ओके, थेंक यू